Hi guys welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys कैसे हो आप सभी लोग? I hope guys आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो गाइस आपने इससे पहले का जो naming ceremony वाला व्लॉग है वो देख ही लिया होगा। I hope अगर नहीं देखा है तो जल्दी से देख लीजिए, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। और सारे गेस्ट जो है वो मतलब मेरी बड़ी मम्मी, उसके बाद मेरी दो भाभियाँ, उसके बाद दीपाली जो मेरी भाभी है उसकी मम्मी, ये येलो साड़ी वाली, ये सब लोग मेरे घर पे आ गए थे, मतलब इधर ही आ गए थे। और फिर रात भर रुकने वाले हैं वो लोग और फिर सुबह जाने वाले हैं। एक्चुअली वो उधर के उधर ही जाने वाले थे, तो मैंने उनको बोला कि चलो घर पे ही, यहाँ पे आए हो तो घर पे नहीं आ रहे हो आप लोग। और फिर वो लोग यहाँ पर आ गए और मुझे भी बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और ना जब घर मेहमानों से भर जाता है ना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और जब मेहमान चले जाते हैं तो दिल बड़ा दुखी होता है यार, मतलब घर पूरा सूना सूना सा हो जाता है। तो इसी वजह से। और हाँ, ये सुबह का है जब मैं उनके लिए breakfast बना रही थी सबके लिए, तो बड़ी कढ़ाई ली है। बड़ी कढ़ाई से आप समझ ही गए होंगे कि सबके लिए breakfast बन रहा है। और हमारे यहाँ का फेवरेट सबका पोहा, तो वही बन रहा है breakfast. वैसे भी महाराष्ट्र में कोई भी मेहमान आता है तो उनके लिए पोहा ही बनता है, तो यहाँ पर वही बना रही हूँ। आलू पोहा बोल सकते हो, कांदा पोहा बोल सकते हो, कांदा पोहा आलू पोहा सर्च करना, आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर फेमस है वो। और ये तो मैं मिक्स बना रही हूँ, कांदा पोहा भी और आलू पोहा भी। मैंने प्याज भी डाल दिया है, कांदा प्याज को बोलते हैं हमारे साइड में, तो प्याज भी डाल दिया है और आलू भी डाल दिया है उसमें। तो मैं ये मिक्स पोहा बना रही हूँ और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, बट क्या करूँ यार, खा नहीं सकती हूँ। चलो कोई बात नहीं <laughs> मेरा तो हमेशा कहीं रहेगा यार, मुझे हंसी आती है कभी कभी। मैं देखती हूँ ना ये सारी चीज़ें, तो मैं सोचती हूँ यार वेट लॉस एक बार हो जाए तो थोड़ा सा मैं खा पाऊँगी मेंटेनिंग पर जब जाऊँगी। तो चलो, वेट लॉस कैसे लग रहा है आपका, मतलब अभी मतलब लग रहा है कि नहीं, या रिज़ल्ट कैसा दिख रहा है, कमेंट करके ज़रूर बताना। क्योंकि ये वाला जो ड्रेस है ना, ये गाउन मैंने बहुत दिनों के बाद पहनी है और ये गाउन मैंने मैक्स से या पता नहीं है, ऐसे ही दो गाउन लिए थे जो अभी मैंने निकाल लिए। ये मुझे बहुत ज़्यादा टाइट हो रहे थे अब जब मैंने वेट गेन कर लिया था। ये पहले के हैं, एक डेढ़ साल पहले के, तो ये गाउन मुझे अभी बिल्कुल भी हो नहीं रहे थे बीच बीच में, तो मैंने पहनना ही बंद कर दिया था। तो ये मैक्स मॉल से ही शायद लिए थे, मैक्स से या ट्रेंड से लिए थे। तो ये अभी होना स्टार्ट हो गया ना, तो मुझे अच्छा लग रहा है, मतलब इतने टाइट नहीं हो रहा है, लूज़ हो रहा है। और पहले तो ऐसे दम घुटता था इसमें अगर मैं पहनती थी तो, बीच बीच में जब मैंने वेट बहुत ज़्यादा पुट ऑन कर लिया था उस टाइम की बात है, नहीं तो पहले तो ये मेरे ही साइज़ के थे। और अभी मेरा कम हो रहा है तो अभी अच्छे से हो रहा है, इसके बाद भी और पतली हो जाऊँगी तो ये थोड़े से लूज़ होना स्टार्ट हो गए। लूज़ मतलब बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाएंगे, तो देख लेना। अभी मेरा तो टारगेट बहुत मतलब बड़ा है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि टारगेट बहुत मैंने लंबा रखा है, बड़ा रखा है, तो थोड़ा सा उसके लिए टाइम भी लगेगा और थोड़ा सा पेशेंस भी लगेगा। पेशेंस क्या, मुझे मुझ में कंसिस्टेंसी भी चाहिए होगी उसके लिए, और पेशेंस भी लगेगा और उसमें डेडिकेशन भी लगेगा। तो वो सारी चीज़ें अगर मेरे में होगी तभी मेरा वेट लॉस हो पाएगा। और यहाँ पे देखो पोहा रेडी हो गया और बहुत ही यम्मी वाला पोहा रेडी हो गया है। किस किस के मुँह में पानी आ गया पोहा देख के, बताना कमेंट करके। और हाँ, पोहा तो बहुत लोगों का फेवरेट है हमारे यहाँ पे महाराष्ट्र में, तो बहुत सभी को पसंद है पोहा।
आपको पसंद है कि नहीं, आप अगर दूसरे स्टेट से हो, आपने अगर खाया नहीं होगा तो पोहा बना के देखना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और हमारे जैसा बनाना, मतलब हम जैसे बनाते हैं महाराष्ट्रियन, वैसा पोहा बनाना ताकि आपको पसंद आए। आप लोग तो पोहा बनाते होगे, लेकिन अलग अलग तरीके होते हैं सब लोगों के। हर स्टेट का अलग अलग तरीका होता है पोहा बनाने का। यहाँ पर भाभी लेके जा रही है सबके लिए डिशेस। एक्चुअली ये जो use and throw dishes you हम लोग यूज़ कर रहे हैं, उसके लिए भी बहुत कमेंट आता है कि आप लोग प्लेट्स भी यूज़ एंड थ्रो यूज़ करते हो, डिशेस भी यूज़, ये नाश्ते के लिए भी यूज़ एंड थ्रो यूज़ करते हो। यार इतने सारे मेहमान होते हैं ना, तो ये प्लेट्स यूज़ करने ही पड़ते हैं, नहीं तो फिर आंटी परेशान हो जाएंगी बर्तन वाली हमारी, और उनसे भी कितना काम करवाएंगे। अगर बहुत ज़्यादा मेहमान हो जाते हैं ना, तो फिर हम लोग खाने के लिए भी use and throw plates use करते हैं, और ये नाश्ते के लिए भी यूज़ एंड थ्रो ही यूज़ करते हैं। मतलब मेरे ही यहाँ पे नहीं, हम लोग सभी के यहाँ पे, मेरे मायके में भी आपने देखा होगा कि मेरे मायके में भी वही यूज़ एंड थ्रो ही यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर सब लोगों की जाने की तैयारी हो गई है। मम्मी पापा, मतलब मम्मी पापा साथ में नहीं जा रहे हैं, पापा पहले जा रहे हैं। एक्चुअली घर पे कोई नहीं था ना, तो भाई भी आ गया था, भाभी भी आ गई थी यहाँ पे। भाई पहले रुक गया था, भाई और भाभी पहले मम्मी पापा आ गए थे। फिर अभी मम्मी पापा थोड़े दिन रुक गए, तो उसके बाद भाई आ गया। तो अभी भाई और सब लोग यहाँ पे थे, तो घर पे कोई नहीं था, तो इसी वजह से पापा जल्दी जा रहे हैं। पापा और अंकल अभी निकले हैं साथ में जाने के लिए। एक्चुअली क्या है कि आंटी उधर चली गई है उसके मीटिंग के लिए, तो इस वजह से अंकल यहाँ पर रुक गए थे। अंकल ने फंक्शन अटेंड किया, उसके बाद अंकल अभी जा रहे हैं, अंकल और पापा साथ में जा रहे हैं। और फिर मेहमान जाएंगे जो सारे, मतलब मेरी बड़ी मम्मी, भाभिया वगैरह फिर बाद में जाएंगे। दीपाली की मम्मी भी है साथ में, दीपाली के यहाँ पे भी कोई नहीं है, आ, मतलब लेडीज़ कोई नहीं है, तो फिर जेंट्स ही है दोनों, आ, तो घर पे करने के लिए चाहिए रहता है कोई, तो इसी वजह से दीपाली की मम्मी भी जल्दी जा रही है। और मेरी भाभी, मेरी मम्मी और मेरे दोनों भाई रुक रहे हैं, क्योंकि उनको ना हमारी बेबी यानी कि उर्वी, उसको लेके मंदिर में भी जाना है, मंदिर के दर्शन करवाने हैं सबके, मतलब हमारे कुल देवता और बाकी के भी मंदिर में दर्शन करवाने हैं। तो हमारे यहाँ पे बेबी जब थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, मतलब एक महीना सवा महीना का हो जाता है, तो उन उसको मंदिर में दर्शन कराने के लिए लेके जाते हैं, तो इसीलिए वो रुक गए हैं यहाँ पे। एक्चुअली यहाँ पर दीपाली की मम्मी अद्विक को गिफ्ट दे रही है, मतलब आ, पैसे देते हैं जाने के टाइम पे, ऐसे बच्चों को, छोटे बच्चों को मतलब चॉकलेट्स लेने के लिए, बिस्किट्स लेने के लिए, तो ऐसे ही दे देते हैं। बट वो नहीं ले रहा था एक्चुअली, उसे मतलब वो तो भी कभी कभी ले लेता है, बट माही बिल्कुल भी नहीं लेती है, उसको आदत ही नहीं है माही को कभी पैसे लेने की और ये सब। तो यहाँ पर ऐसे मतलब रिवाज है हमारे यहाँ पे कि बच्चों को जाने के टाइम पे पैसे देते हैं। वो हम लोग बड़ों का आशीर्वाद समझ सकते हैं, बड़ों का प्यार समझ सकते हैं बच्चों के लिए। यहाँ पर सबको हल्दी कुमकुम लगा रही हूँ मैं, क्योंकि अभी सब लोग जाते हैं ना, तो उस टाइम हमारे यहाँ पे हल्दी कुमकुम भी लगाया जाता है सबको। और मैंने नहाया नहीं था, आप इग्नोर करना वो, क्योंकि यार जब मेहमान होते हैं ना घर पे तो उनसे बातें करते करते, जब अपने होते हैं घर वाले होते हैं तो उनसे बातें करते करते इतना टाइम चला जाता है और उसमें वो फिर breakfast बनाओ, उनके साथ बातें करो, मतलब बातों में और कामों में टाइम निकल जाता है, कैसे पता ही नहीं चलता है। इसीलिए खुद के लिए टाइम ही नहीं मिला। तो चलो यार कोई बात नहीं, अभी सब लोग जाने वाले हैं और घर खाली होने वाला है, पूरा घर खाली होने का टाइम आ गया है। इतना बुरा लग रहा है बट क्या कर सकते हैं, वो भी अभी मेहमान बन के ही आए थे यहाँ पे। अगर मेरे घर पे आते तो फिर रुकते, बट यहाँ पर वो अलग काम से आए थे तो इसी तो इसी वजह से निकल रहे हैं। और हाँ, हमारे यहाँ पे ना भाभियाँ नंदों के पैर छूती हैं, तो मतलब जाने के टाइम पे हम लोग अगर उनके यहाँ पे गए तो भी भाभियाँ ही पैर छुएगी ननद के। तो ये तो सबके यहाँ पे रिवाज होता ही होगा, पता नहीं अभी हमारे यहाँ पे है या सबके यहाँ पे है, मुझे तो अपने यहाँ का पता है, वही बता रही हूँ मैं आपको। बट किस किस के यहाँ पे ऐसा रिवाज है नंदों के पैर छुए जाते हैं। नंदों के पैर तो यार सबके यहाँ पे ही छुए जाते होंगे, बट मैंने सबके बड़ों के पैर छुए और फिर मेरे भाभियों ने मेरे, तो ऐसे करके हमारे यहाँ पे वही जो रीति रिवाज है हमारे वही दिखा रही हूँ यहाँ पे। तो चलिए गाइज़, ये मेरी सिस्टर है, मतलब बड़े पापा की बेटी, ये काफ़ी दिनों के बाद आई है, मतलब बहुत बड़ी है वो, मतलब मेरी बड़े सबसे बड़े पापा की बेटी है, सबसे बड़ी हमारे घर पे बेटी है वो। मेरे पापा और सब ना तीन भाई है और पांच बहनें थे और हमारी पूरी फैमिली एक साथ आ जाए ना गाइज़ तो हमें दूसरों की ज़रूरत ही नहीं है, इतनी इतनी बड़ी फैमिली है ना हमारी। बट अभी क्या है कि मेरे बुआ वगैरह मतलब पूरे एक्सपायर हो चुके हैं, अभी तीन भाई है तो उनकी जो फैमिली है वो आप देखती ही होंगे। मतलब वहाँ पर जब महालक्ष्मी के टाइम पे हमारे यहाँ पे जो फंक्शन होता है महालक्ष्मी का, उस टाइम तो सब लोग एक साथ मिलते हैं और उस टाइम आप देखते ही होंगे कि कितने लोग हैं हमारी फैमिली में। और सारे फंक्शन में हम लोग एक साथ आते हैं ना तो बहुत मज़ा आता है, बहुत अच्छा लगता है। तो चले गए, सबका जाने का टाइम आ गया है और बहुत ही ज़्यादा अजीब लग रहा है अब ना। आ, मम्मी भाई वगैरह थे तो इसी वजह से, भाभी वगैरह है तो इसीलिए इतना नहीं लगा, नहीं तो फिर जब मेहमान जाते हैं ना तो अद्विक आपको पता ही है कितना रोने लगता है। मेरे यहाँ पे बच्चों को इतना लगाव हो जाता है सबसे ना, मेरे दोनों भी बच्चे ऐसे हैं कि कोई भी आता है ना तो इतना लगाव हो जाता है उनको। और फिर बाद में वो जब जाते हैं ना तो बच्चे बहुत नाराज़ हो जाते हैं, उनको सब लोग आते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और जब जाते हैं तो वो इतना छोटा सा मुंह करके रोते हुए बैठ जाते हैं। तो ऐसे ही मेरे दोनों भी बच्चे हैं, दोनों भी बच्चों को इतना अजीब लगता है सब लोग जाने के टाइम पे।
और ऐसा नहीं है कि
कि मेरे मायके वालों से ही उनको लगा हुआ है, मेरे ससुराल वालों से भी उतना ही लगा हुआ है। आपने देखा होगा कि मेरी जब जेठानी, एक बार मैंने शूट नहीं किया था, बट मेरी जेठानी जब जा रही थी ना तो अद्विक इतना फूट फूट के, माही इतने फूट फूट के रो रही थी, मतलब पूरा गेट बंद करके रखा था उन्होंने दोनों ने भी।
तो ऐसे उनको बहुत ज़्यादा लगा हुआ है सबसे। तो चलो कोई बात नहीं, बच्चे होते ही ऐसे है। तो चलिए गाइज़ अभी इसके बाद तो मैंने दूध गर्म किया और फिर कुछ शूट नहीं कर पाई। और शाम को ये लोग गए थे डीमार्ट में और मैं गई थी अपने जिम में। तो मैं अपना जिम मिस नहीं करना चाहती थी, मैं अपने जिम में गई क्योंकि संडे की छुट्टी हो गई। संडे के दिन Baby ke naming ceremony पे मैंने चीट भी कर लिया था, तो इसी वजह से मैं थोड़ा सा भी रिस्क नहीं लेना चाहती हूँ अपने वेट लॉस जर्नी में। मैं बहुत ज़्यादा सीरियस हूँ यार वेट लॉस के लिए अपने, तो इसीलिए थोड़ा सा डर रही थी। तो गई जिम में, जिम में थोड़ा सा एक्स्ट्रा वर्कआउट करके आ गई। और ये लोग गए थे वहाँ पर, तो माही ने शूट कर लिया। तो मैंने सोचा आपको भी दिखा दूँ यार, ये लोग मुझे छोड़ के अकेले ही चले गए थे डीमार्ट में। तो यहाँ पर हमारी भी shopping चल रही है, भाई की भी shopping चल रही है, क्योंकि आपको पता होगा कि मेरे मायके में डीमार्ट नहीं है, तो इसीलिए वो लोग यहाँ से ही shopping करके जाते हैं। जब भी यहाँ पर आते हैं तो डीमार्ट की shopping करके जाते हैं यहाँ से। और ये दोनों मतलब मेरे यहाँ पे माही और उन उसके पापा थे, तो ये दोनों अपने लिए shopping कर रहे थे। तो हमारी ग्रॉसरी भी आ गई घर पे, मतलब मेरा टेंशन ख़त्म हो गया। जो भी ग्रॉसरी ख़त्म हो गई थी गाइज़, वो ग्रॉसरी पूरी लेके आए हैं अब वो।
हे गाइस, गुड मॉर्निंग। और हाँ, कल आपसे बात ही करना नहीं हुआ। कल मुझे इतना ज़्यादा अजीब लग रहा था, पता नहीं क्यों, ऐसे तबीयत ठीक नहीं लग रही थी, हाथ पैर दर्द कर रहे थे। और आप लोगों ने बोला था ना नज़र उतार लेना, शायद नज़र ही लग गई थी मुझे। आ, मम्मी ने नज़र उतारी, बाद में मैंने टैबलेट भी ली, उसके बाद फिर और अजीब लग रहा था, तो इसी वजह से फिर आप लोगों से बात ही नहीं की। और ये लोग डीमार्ट गए थे, तो डीमार्ट से आने के बाद तो मतलब मैं तो इनसे भी बात करने के लिए रेडी नहीं थी। फिर मैंने टैबलेट वगैरह ली थी, थोड़ा सा मुझे अच्छा लगने लगा, तो इसी वजह से फिर थोड़ी ठीक हो गई थी। बट कैमरा उठाने का मन नहीं किया, तो इस वजह से मैंने सोचा चलो अभी वीडियो को एंड कर देती हूँ। एंड he नहीं किया था मैंने ब्लॉग को। इसके पहले के भी वीडियोज़ आने वाले हैं आपके लिए, वो शूट करके रखे हैं, बट एडिट करना नहीं हुआ। पहले मैंने सोचा चलो आपके साथ वो वाला ही वीडियो शेयर कर देती हूँ जो Baby ke naming ceremony वाला है, और आपने वो भी नहीं देखा है अभी तक तो जल्दी से देख लीजिए यार, आपको बहुत अच्छा लगेगा वो वाला वीडियो भी। तो चलिए गाइस, इसके साथ इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। I hope आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। और आप चाहो तो गाइस मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। दोनों चैनल का लिंक और इंस्टा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लेना। चलिए गाइस, मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and love you all. Bye guys, ध्यान रखना अपना।